पती ने जब पतनी को प्रेमी के साथ रंगे हाथों पकड़ लिया तो उसने लगे हाथों प्रेमी के साथ ही प्रेमी का की शादी करवा दी पती पतनी और वो कि ये कहानी बिहार के नवादत जिले से है जहां सोसल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में एक शादी सुधा पुरुस और महिला की शादी गावालों के द्वारा कराई जा रही है वो भी महिला के पती के शामने महिला को साथ फेरे उसके पती के सामने दिलाए गए ये अनोखा विवाह ग्रामिडों के मौजूदगी में हुआ दरसल ये वाइरल वीडियो जिले के नार्दी गंज प्रखंड का है जहां महिला के पती और ग्रामिडों के सामने ही महिला की शादी कराई गई पतनी के प्रेमी के बारे में जानने के बाद पती ने दोनों की गाव स्थित मंदिर में शादी करवाई जानकारी के मुताबिक तीन साल पहले ही दोनों की शादी हुई थी और दो बच्चे भी थे सूत्रों के अनुशार प्रेमी नार्दी गंज प्रखंट के ही एक गाउं का रहने वाला है जो खुद भी तीन बच्चों का पिता है शादी की कुछ दिन बाद ही पती को अपने पत्नी के प्रेम प्रशंग के बारे में जानकारी मिली थी जिसके बाद उसने समझाने की बहुत कोशिश की इसके बावजुद उसकी पत्नी अपने प्रेमी से बात करती थी और दोनों का चोरी चुपके मिलना जुलना बे जारी र पिटाई भी की गई, बाद में पती और ग्रामेडों के आक्रोस के सामने उसकी एक भी न चली और अंतिता मंदिर में सिंदूर दान कर शादी के रस्म निभाए गई, इस अनोखे शादी की चर्चा आसपास के इलाकों में खुब हो रही है। बाद में पती और ग्रामेडों के आक्रोस के सामने उसकी एक भी न चली और अंतिता मंदिर में सिंदूर दान कर शादी के रस्म निभाए गई, इस अनोखे शादी की चर्चा आसपास के इलाकों में खुब हो रही है। इस खबर में बस इतना ही। आपको इस खबर पर क्या कुछ कहना है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताए। और इस तरह के तमाम अपडेट्स से जुड़ी रहने के लिए करारा न्यूजडे और नाइट को सब्सक्राइब करना ना भूले। आपको इस खबर बताए। झाल झाल